हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित है। NDT and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप RTFI के फील्ड में काम करते हैं, मतलब कि radiography testing film interpretation, तो इसमें आपको आरटी फिल्म जो है उसका डेंसिटी मेजरमेंट करना रहता है। ठीक है, तो आरटी फिल्म का डेंसिटी जो है वो क्या है और डेंसिटी कैसे मेजर करते हैं, ये हम ये वीडियो में देखने वाले हैं। उसके अलावा डेंसिटी जो है वो आपका एक्चुअल में फिल्म का डार्कनेस होता है, डार्कनेस या लाइटनेस। ठीक है, तो मतलब कि आपका फिल्म कितना डार्क है या कितना लाइट है उसके हिसाब से आपका फिल्म का जो डेंसिटी है वो मेजर होता है। मतलब कि जितना आपका फिल्म है वो डार्क होगा उतना डेंसिटी है वो ज़्यादा होगा, लाइट होगा तो डेंसिटी कम होगा। ठीक है, तो एक्चुअल में डेंसिटी क्या है ये हम ये वीडियो में देखेंगे। उसके अलावा डेंसिटी जो है उसके ऊपर कौन-कौन से पैरामीटर जो है वो इफेक्ट करते हैं। ठीक है, तो आपके फिल्म जो है उसमें डेंसिटी वेरिएशन कैसे होता है ये भी हम देखने वाले हैं। तो वीडियो को आप पूरा देखिए और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और ये वीडियो भी अपने दोस्त और कलीग लोगों को शेयर करिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे फिल्म डेंसिटी या RT film density क्या होती है ये देख लेते हैं। तो film density can be define as the degree of darkness या darkening of the film और more properly the degree to which the film prevents light from passing through it. ठीक है, मतलब कि आपका फिल्म का डिग्री ऑफ डार्कनेस, ठीक है, मतलब कितना डार्क है ये आपका फिल्म का डेंसिटी है उसके ऊपर डिपेंड होता है। और दूसरी, इसमें दूसरी तरह से आप बोले तो आपका फिल्म है वो कितना लाइट है पास कर सकता है, ठीक है, और कितना लाइट है वो पास नहीं कर सकता और कितना लाइट वहाँ से पास होके नीचे आता है, ठीक है, वो भी आपका फिल्म के डेंसिटी के ऊपर डिपेंड रहता है। मतलब कि फाइनली डिग्री ऑफ डार्कनिंग, मतलब कि फिल्म आपका कितना ब्लैक है, कितना काला हो गया है, वो आपका फिल्म डेंसिटी है। मतलब कि डार्कनिंग ज़्यादा हुआ तो आपका फिल्म डेंसिटी ज़्यादा है। फोटोग्राफिक और film optical density is the name given to the quantitative measurement of the film darkening. ठीक है, तो ये फिल्म डेंसिटी जो वर्ड है वो किसको बोलेंगे, किसका ये नाम दिया गया है, तो ये क्वांटिटेटिव मेजरमेंट है, बराबर, मतलब कि एक टाइप का मेजरमेंट है, एक टाइप का नंबर है जो फिल्म डार्कनिंग को दिया जाता है। मतलब कि जितना फिल्म डार्क होगा ये नंबर ज़्यादा होगा, कम डार्क होगा तो ये नंबर कम होगा। तो ये नंबर जो है वो कितने के कितने बीच में होना चाहिए वो भी हम आगे देखने वाले हैं। Mathematically film density is defined as the logarithmic to the base 10 of the ratio of incident to transmitted light intensity. ठीक है, तो अगर मैथमेटिकली बात करें तो ये कैसे मिलेगा आपका, सबसे पहले तो रेशियो लेना होगा। तो रेशियो जो है किसका होगा, incident light to transmitted light. ठीक है, मतलब कि आपका जो फिल्म होगा उसके ऊपर इंसिडेंट लाइट कितना है, ठीक है, और नीचे फिल्म के नीचे आपका ट्रांसमिटेड लाइट आपको कितना मिलता है, उन दोनों का रेशियो निकालो और उसका लॉग निकालना होगा। ठीक है, ये जो टेन यहाँ पे मैंने दिया है ये एक्चुअल में लॉग टेन मतलब ये बेस है। ठीक है, लॉग का ये बेस है, मतलब ऐसे लिखा जाता है एक्चुअल में लॉग टेन। ठीक है, और काउंस में आएगा इंसिडेंट लाइट इंटेंसिटी मतलब I zero divide by transmitted light intensity मतलब आई टी। ठीक है, तो ऐसा करके आपको ये फिल्म डेंसिटी मिलेगा। ठीक है, तो फाइनल इसका जो आंसर मिलता है ये आपका फिल्म डेंसिटी है। तो ऐसे करके मैथमेटिकली आप इसको मेजरमेंट कर सकते हो। तो incident light intensity, transmitted light intensity कैसे पता चलेगा, तो सपोज ये आपका फिल्म है, ठीक है, मैंने साइड व्यू दिखाया है, ठीक है, मैं यहाँ पे थ्री डी में ड्रॉ कर लेता हूँ। तो ये आपका फिल्म है, तो सपोज यहाँ से आप लाइट इंसिडेंट करते हो, मतलब ऊपर से लाइट आएगी तो इसको आई जीरो बोलेंगे, और इसमें से पास होके नीचे आपको जो लाइट मिलती है इसको आई टी बोलेंगे, मतलब ट्रांसमिटेड लाइट इंटेंसिटी। ठीक है, तो ये आपका फिल्म जो है वो अगर ज़्यादा ब्लैक होगा तो आपका नीचे जो लाइट है वो कम आएगा। अगर आपका फिल्म जो है वो ट्रांसपेरेंट होगा, मतलब कि कम ब्लैक होगा या एकदम ट्रांसपेरेंट होगा, तो आई टी है वो लगभग लगभग आई जीरो जितना ही वापस आएगा। ठीक है, अभी इंसिडेंट लाइट इंटेंसिटी को सपोज आई जीरो बोलेंगे, ट्रांसमिटेड लाइट इंटेंसिटी को आई टी बोलते हैं। तो in other words density is logarithmic to the base ten of the opacity I zero by I T. ठीक है, तो आई जीरो बाई आई टी जो है इसको आप ओपेसिटी भी बोल सकते हैं। ठीक है, ओपेसिटी मतलब कि कितना लाइट है वो ट्रांसमिट होके नीचे आया है। ठीक है, एकदम ओपेक मटेरियल जो होगा तो आपका लाइट जो है वो ट्रांसमिट होके कुछ भी नीचे नहीं आएगा, वो ओपेक मटेरियल बोला जाएगा। जबकि एकदम ट्रांसपेरेंट मटेरियल होगा तो आपका पूरा का पूरा लाइट है वो नीचे आएगा।
The logarithmic to the base ten of a number is just a power of ten that will produce the number itself. ठीक है, तो यहाँ पे ये जो नंबर है बराबर, यहाँ पे टेन नंबर मतलब लॉग का जो बेस है वो आपको दस लेना है, टेन लेना है। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका टेन का जो पावर रहता है, जैसे कि टेन रेस टू टू है, ठीक है, ये आप करोगे तो आपको हंड्रेड मिलेगा। ठीक है, तो ये पावर जो है वो टू है यहाँ पे। वैसे ही टेन रेस टू थ्री है, ये करोगे तो आपको वन थाउजेंड मिलेगा, यहाँ पे पावर जो है वो थ्री है। ठीक है, तो यहाँ पे उल्टा आप सपोज करते हो, मतलब कि ये जो आंसर आपको मिलता है वन हंड्रेड, उसका लॉग आप निकालोगे, मतलब कि लॉग वन हंड्रेड आप करोगे तो इसका आंसर है वो आपको टू मिलेगा। ठीक है, वो आंसर क्या है, ये आपने यहाँ पे टू जो लिया है ये टू है वो आंसर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे लॉग का जो बेस होगा वो यहाँ पे टेन होगा बराबर। वैसे ही सपोज आप लॉग टू करते हो, ठीक है, लॉग टू करोगे तो यहाँ पे आपको आंसर मिलेगा zero point three zero one, यहाँ पे लॉग का जो बेस होगा वो टेन रहेगा बराबर। तो मतलब उल्टा इसका करोगे तो ten raise to zero point three zero one करोगे तो आपको टू आंसर मिलेगा। ठीक है, तो ये जो लॉग है इसका बेस जो है वो टेन रहता है। Density of zero means film is perfectly clear. ठीक है, डेंसिटी जीरो आपको मिलेगा तो इसका मतलब ये होता है कि परफेक्टली क्लियर है, मतलब आई जीरो और आई टी, ठीक है, दोनों सेम है। जैसे ये यहाँ पे आपका इक्वेशन है, इसमें आई जीरो और आई टी ये दोनों सेम रहेगा, मतलब कि आपका फिल्म में यहाँ पे आपने जितना ट्रांसमिट किया उतना ही यहाँ पे रिसीव होगा, तो आपका फिल्म जो है वो एकदम ट्रांसपेरेंट फिल्म रहेगा। ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, I zero is equal to I T, मतलब ये आंसर जो है वो ओपेसिटी जो है वो आपको वन मिलेगा। ठीक है, तो लॉग वन आप करोगे तो आपको आंसर जो है वो कितना मिलेगा, जीरो। ठीक है, तो density zero means film is perfectly clear. ठीक है, ratio one means hundred percent transmission of incident light. ठीक है, तो आपको ये रेशियो जो है वन मिलता है तो आपका फिल्म परफेक्टली क्लियर रहेगा और हंड्रेड परसेंट आपका फिल्म का ट्रांसमिशन, सॉरी हंड्रेड परसेंट लाइट का ट्रांसमिशन होगा और फिल्म जो है वो परफेक्ट ट्रांसपेरेंट होगी। A film having a density of 2.0 transmit 1% of the incident light intensity, uh, while a film with density of 3 transmit only 0.1 percentage. ठीक है, तो ऐसे ही करके आप सपोज वन परसेंटेज आपको इंसिडेंट लाइट है वो ट्रांसमिट होती है फिल्म बराबर, तो आप देखोगे तो ये वैल्यू है वो सब उसमें जो आपका कैलकुलेशन है फॉर्मूला है उसमें रखोगे तो आपको टू मिलेगा बराबर। जैसे मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ, सपोज आपका यहाँ पे डेंसिटी, ये फॉर्मूला है, density is equal to log I zero divide by I T. I zero जो है वो सपोज आपका वन हंड्रेड है और आई टी जो है वो आपका वन है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक परसेंट एनर्जी ही आपका ट्रांसमिट होके नीचे की साइड आता है, ठीक है। तो ट्रांसमिटन जो है आपका वन परसेंटेज है। तो आगे इसमें कैलकुलेशन करें तो क्या मिलेगा, लॉग वन हंड्रेड आपको आंसर मिलेगा और इसका बेस जो है वो टेन रहेगा। तो लॉग वन हंड्रेड आप करोगे तो आंसर जो है वो टू मिलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका फिल्म जो है उसमें वन परसेंट ट्रांसमिटन है, ठीक है, मतलब वन परसेंट एनर्जी ही आपका ट्रांसमिट होता है, तो आपका डेंसिटी जो है वो टू होगा, ठीक है। वैसे ही सपोज ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट ही आपका एनर्जी है वो ट्रांसमिट होता है, तो वो केस में आपका डेंसिटी जो है वो थ्री होगा, बराबर तीन मिलेगा आपको। Film with a density of zero point three would transmit about fifty percent of the incident light, ठीक है। तो वैसे ही आप करोगे तो सपोज ऐसे density D is equal to log one hundred divide by fifty ऐसा करके है, मतलब पचास परसेंट आपका एनर्जी जो है वो ट्रांसमिट हो रहा है। तो ये केस में आंसर आपको क्या मिलेगा, लॉग टू। तो लॉग टू का आंसर जो होगा वो आपका zero point three zero one zero मिलेगा, मतलब कि आपको डेंसिटी जो है वो ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे करके आपको कैलकुलेशन करना है। इसके बाद देखिए, density is measured with densitometer. Commercial densitometer generally use photoelectric detector and provide readout of average density over the area of sensing aperture, बराबर। तो आप densitometer जो यूज करते हैं उसमें एक सेंसिंग एपरेचर होता है, मतलब कि सेंसर होता है। तो वो एरिया में जो सेंसर वाला आ, सेंसर वाला एरिया है, सेंसर के आजू बाजू का एरिया है, उधर जो भी चीज आप रखते हो, जो भी फिल्म का पोर्शन रखते हो, उधर आपको डेंसिटी मिलेगा और जो डेंसिटी होगा वो एवरेज डेंसिटी आपको मिलेगा। Film is placed between the light source and the sensor and a density reading is produced by the instrument, बराबर। तो जैसे ये आपका एक densitometer है, तो ये वाइट कलर का आपको दिख रहा है, ये लाइट सोर्स है और ये जो बंदे के हाथ में जो है ये आपका सेंसर है, बराबर। तो इसके बीच में आपको फिल्म रखना है और जहां भी आपको डेंसिटी चाहिए उधर आप ये सेंसर लगाओगे तो उधर आपको डेंसिटी मिल जाएगा। वैसे ही ये एक ऑप्टेल कंपनी का densitometer आता है, आपने शायद ये यूज किया होगा। तो ऑप्टेल कंपनी वाले में यहाँ पे सेंसर होता है, ठीक है, और यहाँ पे सॉरी नीचे की साइड लाइट होगा और ऊपर की साइड ये जो है इसके नीचे यहाँ पे सेंसर होगा। तो यहाँ पे आप नीचे आपको फिल्म रखना है, ठीक है। और फिल्म रखोगे तो जो भी एरिया में ये एरिया जो कवर होगा उधर आपका डेंसिटी कितना है वो आपको मिल जाएगा। उसके बाद if accurate density reading are required then density standard must be used to maintain calibration of a equipment. In any event, it is important that the densitometer produce reproduce reading from day to day. ठीक है, तो जो भी densitometer आप यूज करते हो उसका कैलिब्रेशन का रिकॉर्ड रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और डे टू डे भी इसमें कैलिब्रेशन करना ज़रूरी है। तो इसके लिए एक स्ट्रिप यूज होता है, ठीक है, जो आपका स्टेप वेज जो रहता है उसका radiography करके स्ट्रिप बनाया हुआ होता है। तो ये जो स्ट्रिप है उसका यूज करके आपको डे टू डे कैलिब्रेशन भी करना रहता है। उसके अलावा आपका densitometer जो है उसका एक्सटर्नल कैलिब्रेशन जो है वो थ्री मंथ में आपको करना रहेगा, ठीक है। तो as per ASME section five article two के हिसाब से आपको तीन महीने में आपका densitometer जो है उसका कैलिब्रेशन करना रहता है। उसके बाद यहाँ पे ये दो densitometer है जैसे मैंने बताए। उसके अलावा ऐसा भी densitometer यूज किया होगा आपने, ये सिलिंड्रिकल टाइप वाला है। इसमें यहाँ पे आपका लाइट सोर्स होगा और लाइट सोर्स है और ये आपका सेंसर होगा, ठीक है। तो सेंसर जो है वो जहाँ भी आप लगाते हो तो ये आपका रीडिंग स्क्रीन है, तो स्क्रीन के ऊपर वहाँ पे आपको दिखाई देगा कितना डेंसिटी है, ये स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। यहाँ पे एक एग्जांपल, जैसे हमने आगे एग्जांपल देखे कि I zero suppose one four five zero lux है और I T ten lux है, ठीक है। तो ये आप करेंगे तो log one four five zero divide by ten, तो फाइनल आंसर जो है वो टू पॉइंट सिक्सटीन आपको मिल जाएगा। उसके अलावा डेंसिटी का रिक्वायरमेंट क्या है ये देख लेते हैं। तो ASME section five के हिसाब से देखें, requires a minimum film density of 1.8 for X radiography, मतलब कि X ray of weld, and minimum of two for gamma technique, ठीक है। तो एक्सरे यूज करते हो तो मिनिमम film density है वो 1.8 चाहिए और गामा रे के लिए 2.0 चाहिए। Maximum density should be 4, ठीक है। तो मैक्सिमम डेंसिटी जो है वो चार चाहिए, उससे ज़्यादा डेंसिटी नहीं होना चाहिए। तो इसमें जैसे गामा रे यूज करते हो तो टू से फोर के बीच में डेंसिटी चाहिए और एक्सरे आप यूज करते हो तो 1.8 टू 4 के बीच में डेंसिटी चाहिए।
Radiographic film provide good contrast at film densities exceeding about 1.5 बराबर तो एवरेज आप देखने बैठो तो 1.5 के ऊपर आपका डेंसिटी है तो फिल्म जो है उसमें अच्छे से आपको डिसकंटिन्यूटी दिखेगा, मतलब कि उसका कॉन्ट्रास्ट जो है वो अच्छा आपको दिखेगा। Radiograph with density exceeding 3.5 और perhaps 4 cannot be properly viewed and accessed on standard radiography film illuminator. बराबर तो फिल्म एल्यूमिनेटर मतलब कि आपका फिल्म जो जहाँ पे देखते हैं वो व्यूअर जो है उसमें 3.5 या उससे ज़्यादा, मतलब कि 4 के अलावा उससे ज़्यादा आपका डेंसिटी है तो उसमें आप फिल्म बराबर नहीं देख सकते हो। ठीक है, तो वैसे भी ASME ने मैक्सिमम जो डेंसिटी डिसाइड किया है वो 4 है। ठीक है, तो उससे ज़्यादा डेंसिटी यहाँ पे हमारे पास आने वाला नहीं है। ठीक है, पर उससे भी ज़्यादा डेंसिटी वाला आपको फिल्म मिले तो उसके लिए ये जो फिल्म एल्यूमिनेटर मतलब व्यूअर जो है वो हाई क्वालिटी वाला या हाई इंटेंसिटी वाला आपको व्यूअर यूज करना पड़ सकता है। ठीक है, अभी यहाँ पे लैक ऑफ डेंसिटी मतलब कि आपका डेंसिटी जो है वो कम मिलता है सपोज, तो उसके रीजन क्या है ये मैंने बताए हुए हैं। मतलब कि डेंसिटी जो है वो 2 से 4 के बीच में चाहिए सपोज गामा रे के लिए, तो 2 से आपका कम मिलता है, ठीक है, 1 मिलता है या 1.5 मिलता है, तो उसका रीजन क्या है, तो अंडर एक्सपोजर आपका फिल्म है। ठीक है, तो ये लैक ऑफ डेंसिटी आपको मिल सकता है। उसके अलावा डेवलपर टेम्परेचर टू लो, ठीक है, तो डेवलपर टेम्परेचर मतलब कि आप जो फिल्म डेवलप करते हो तो वो टाइम पे आपको फिल्म जो है वो डेवलपर हो उसमें से पास करते हो, ये फर्स्ट केमिकल है जिसमें से आप फिल्म पास करते हो, तो उसका टेम्परेचर बहुत कम है तो वो टाइम पे भी डेंसिटी कम आपको मिल सकता है। एग्जॉस्टेड डेवलपर मतलब कि ज़्यादा आपने डेवलपर यूज़ किया है, उसका सेंसिटिविटी कम हो गया है, तो वो टाइम पे भी डेंसिटी कम मिल सकता है। डेवलपर टू वीक, ठीक है, तो ये भी एक रीज़न है कि टू वीक डेवलपर मतलब कि उसका सेंसिटिविटी कम है तो वो टाइम पे भी आपको डेंसिटी नहीं मिलेगा। एक्सेसिव डेंसिटी मतलब कि फिल्म डार्कनेस ज़्यादा है आपका, तो वो कैसे हो सकता है, उसके रीज़न क्या है, तो ओवर एक्सपोजर, ठीक है, मतलब एक्सपोजर जो है वो ज़्यादा हो गया है, आपने टाइम ज़्यादा दिया है। एक्सेसिव डेवलपमेंट, बराबर, तो डेवलपमेंट टाइम जो है वो आपने ज़्यादा दे दिया है, डेवलपमेंट प्रोसेस ज़्यादा हुआ है, तो वो टाइम पे फिल्म जो है वो ब्लैकनेस उसका ज़्यादा होगा।
डेवलपर टेम्परेचर टू हाई, बराबर। तो डेवलपमेंट के दौरान आपका डेवलपर का टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा होगा तो वो टाइम पे भी आपको एक्सेसिव डेंसिटी मिल सकता है। और टू स्ट्रॉन्ग अ सॉल्यूशन, ठीक है, तो ये जो सॉल्यूशन आपने बनाया हुआ है, जो आपने डेवलपमेंट के दौरान यूज़ किया है, वो बहुत स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशन है, बराबर। तो वो टाइम पे भी आपका फिल्म जो है वो ब्लैक हो सकता है, ठीक है। तो ये सारे रीज़न है उसकी आपका डेंसिटी है वो ज़्यादा या कम हो सकता है। तो आपको समझ में आ गया होगा इसमें मैंने film density जो है वो कैसे काउंट होता है और उसके अलावा उसके लिए densitometer कैसे आपको यूज़ करना है ये सब बताया हुआ है। तो अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay, thank you.